अभी मैं एवरी में आया हूँ और ये एक मेल निकला हुआ है यार हमारी गोल्डन finch का बाहर, तो इसको ना अभी पकड़ना पड़ेगा। एवरी भी इतनी ज़्यादा बड़ी है, ये हाथ कैसे आएगा, छपका लाना पड़ेगा या ऐसे पकड़ कर देखता हूँ अभी। ओए वो उड़ गया। जिक्की इधर आना, उधर बाहर खड़ा खड़ा देख रहा, छपका लेके आ,
क्या हो गया यार, अंदर से बंद है, तुमने कुंडी लगाई हुई है।
छपका लेके आ, छपका।
सब
ये देखें यार यहाँ पर बैठा हुआ है और अभी इसको पकड़ना पड़ेगा, ऐसे तो हाथ नहीं आएगा यार ये। अभी पकड़ता हूँ, अभी पकड़ता हूँ, पकड़ता हूँ, पकड़ लिया। ये देखे भाई लग गया हाथ। छपका भी ले आए
ये भी ले आया हूँ मैं तो।
यार, ये पर निकला कैसे जिक्की, मुझे समझ नहीं आ रही इस चीज की। ओए आराम से आराम से,
यार मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही, यहाँ पे तो कोई सुराख भी नहीं है,
है ना। ये जो पार्टीशन हुई पड़ी है यहाँ से तो नहीं निकला ये,
नहीं निकल सकता यार, ये बहुत छोटी जगह है।
फिर ये कैसे निकला होगा इस वाले केज में से?
और निकला किस केज से है ये? इस वाले से?
मुझे ऐसा लगा जैसे ना फीमेल ने अंडे दिए हुए हैं और फीमेल बाहर है और मेल अंडों के ऊपर बैठा है, लेकिन उसी टाइम ये उड़कर यहाँ पर आकर बैठ गया। बड़ा खतरनाक है यार ये तो, पैरट्स की तरह बाइट कर रहा है, इतनी खतरनाक किस्म की। तो इसको अभी छोड़ते हैं। चलो भाई हो जाओ आज़ाद और बंद करो इसको। ये ना इसका ही कुछ चोर दरवाज़ा ढूंढना पड़ेगा हमें, वरना ये ना हो कि अभी हम एवरी से बाहर जाए और दोबारा बाहर निकल आए।
यार दरवाजा तो कोई ऐसा चोर है नहीं, लेकिन मुझे लग रहा है जैसे डाइट के टाइम पे ही निकला है ये,
शायद हो सकता है ऐसा, या जैसे रात को हम बर्तन बाहर ये निकालते हैं ना, शायद रात को निकल गया हो, पता नहीं चला वो अंधेरे में।
हम्म।
आज एवरी के अंदर पानी कुछ ज़्यादा ही लग गया हुआ है। ये देखो पौधों को हमने पानी लगाया था और थोड़ा थोड़ा पानी ये खड़ा हो गया है और इनको मुझे लग रहा है पानी की वजह से ना सर्दी लग रही है। और हमारा जो फैजेंट है यार, इसको ना अभी मैं निकालता हूँ बाहर। चलो भाई आ जाओ। कल जैसे इनको बाहर निकाला था, अभी इनको ना डेली हम इस तरह बाहर निकाल दिया करेंगे, क्योंकि दोस्तों इनकी परें हमने उखाड़ दी हैं। और काफ़ी ज़्यादा भाई ये कमेंट कर रहे थे कि आप इनकी परों को ना उखाड़ते ना बल्कि कट कर देते। तो दोस्तों अगर हम परों को कट कर देते ना तो फिर दोबारा नई परें नहीं आनी थी इसकी, इसलिए मैंने इनकी परें उखाड़ दी हैं। तकरीबन एक से डेढ़ महीने में ना दोबारा से इनकी परें आ जाएंगी। चलो भाई हो जाओ आज़ाद, तुम जाओ अभी धूप के अंदर, जाओ जाओ जाओ। मैं सिल्वर फैजेंट को भी निकालता हूँ। आज सुबह से कबूतरों को बाहर निकाला हुआ था और अभी ना ये दाने का वेट कर रहे हैं, तो इनको मैं डालूंगा दाना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, खाओ खाओ खाओ, मजे से खाओ। तुम्हारी फीड नहीं आ रही है, ये गंदम के दाने हैं। हमारे ऑस्ट्रिच सियाने बहुत है माशाल्लाह। वैसे ये जो गंदम के दाने ना, इनको बिल्कुल भी नहीं खाते। इनको पता है हमारी फीड कौन सी है, जैसे इनको फीड डालेंगे ना उसको खाएंगे, वरना जैसे हमारा हिरन आके या बकरियां आके ये कबूतरों के दाने खाने लग जाते हैं ना, इस तरह हमारे ऑस्ट्रिच नहीं खाते। जैसे ही मैंने कबूतरों को दाना डाला था ना, ऐसे ही हमारी डक्स ने शोर करना शुरू कर दिया था कि हम इधर रह रहे हैं, हमारे लिए भी दाना लेकर आओ। तो डकी गैंग ये लो, आ गया तुम्हारा दाना, खाओ।
अब ये देखें, बड़ी वाली डक्स को ये बात हजम नहीं हो रही कि मैं इन छोटी डक्स को क्यों खिला रहा हूँ, तो इसलिए काम करता हूँ यहाँ पर इनके लिए डाल देता हूँ इस तरह, ये खुद ही खा लेंगे। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लड़ना नहीं है, लड़ना नहीं है, शोर भी नहीं करना बिल्कुल भी। ये लो, ये खाओ मेरे हाथ से, ये लो, शाबाश, तुम तो बहुत अच्छे हो यार, तुम भी खाओ, ये लो। चलो यहाँ पर इनको इस तरह डाल देता हूँ, फिर खुद ही ना ये लोग खा लेंगे। और दिन में एक दफ़ा इनको हम फीड डालते हैं, बाकी टाइम ये गंदम के भीगे हुए ना दाने डालते हैं। इनको रात को हम भिगो देते हैं और फिर सारा दिन अपने डक्स को और कबूतरों को ये वाला दाना डालते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है इनके लिए ये। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं यार आप सब लोग? यार अभी आप लोगों को और ज़की को ना मैं सरप्राइज़ देता हूँ, एक मिनट रुकें। ज़की, तुझे मैंने व्हाट्सएप की है, चेक करो ज़रा अपना व्हाट्सएप।
व्हाट्सअप?
हाँ ये मोबाइल दिखाना इसको, तो मुझे ज़रा दिखा।
व्हाट्सअप क्या किया तुमने
और ओके,
यार क्या मसला है तुम्हें
मुझे एक बात बताओ, तुम इतना महंगा और इतना अच्छा मोबाइल लेकर अभी भी तुम उस फटीचर मोबाइल के चक्कर में पड़े हुए हो। यार ये इतना महंगा मोबाइल लिया है और फिर भी ना इस मोबाइल को उसके नीचे रखकर उसको चलाता रहता है हर वक्त।
यार? उसके अंदर मेरा काफी ज्यादा डाटा, मैंने इसलिए उसको साथ में रखा हुआ, बस वैसे ही यार।
तो डाटा करने में मैं कह रहा हूँ अगर तूने अब ये मोबाइल यूज़ किया ना तो तुम्हारी खैर कोई नहीं है। अच्छा इस वाले मोबाइल में मैंने तुम्हें व्हाट्सएप किया है जो इस मोबाइल में है, चेक करो ज़रा।
अच्छा क्या किया बस,
अच्छा एक काम कर, पहले मोबाइल बाद में दिखाता हूँ, तो जग्गू को निकाल।
मुझे ना डर लग रहा है, मैं कहीं ये मोबाइल भी ना फेंक दे।
नहीं फेंक रहा है, ये देखे जग्गू कर रहा है मस्तियाँ भाई। जग्गू को निकालो ज़रा बाहर। अभी आप लोगों को भाई एक बहुत ही कमाल किस्म का सरप्राइज हम लोग देंगे, बल्कि मैं दूंगा सरप्राइज, मैंने अरेंज कर लिया है, बस तुम जग्गू को बाहर निकालो। लेकर आओ भाई जग्गू चौधरी को। जग्गू तुम्हारे नखरे नहीं खत्म होते, लेकर आने इसको।
क्या सरप्राइज है यार?
सरप्राइज मैं तुमको बताता हूँ ना। मोबाइल किधर है तुम्हारा?
यार मुझे तो बता दिया करो, क्या सरप्राइज रखा तूने?
सरप्राइज किस चीज को बोलते हैं?
मतलब अचानक ला के दोगे क्या चीज है?
हाँ तुम मोबाइल कहाँ है तुम्हारा?
मोबाइल ऊपर रखा हुआ है।
<laughs> फिर ऊपर रख दिया। अभी आप लोगों को दिखाता हूँ, एक मिनट दोस्तों। जग्गू ये चेक करो कौन है, कौन है ये,
ओए जग्गू ये चेक कर कौन है,
कौन है ये जग्गू, चेक करो जरा।
कितने गौर से देख रहा यार,
ये देखें जग्गू बड़े ध्यान से देख रहे हैं।
पटिया करो इसकी आंखों को, क्या देख रहा है?
<laughs> क्या जग्गू को थोड़ी सरप्राइज मिलेगा? हाँ जग्गू के लिए भी सरप्राइज है, पर इसको थोड़ी पता है यार इन चीजों का। तो दोस्तों ये आप लोगों को मैं अभी दिखाता हूँ, ये देखें भाई, ओहो ओहो जग्गू क्या कर रहे हो तुम? इसको आप गौर से देखें दोस्तों, कितनी ज़्यादा टेम है, चारपाई के ऊपर आराम से लेट करना, कंघी करवा रही है कितने मज़े के साथ। इसकी एक और वीडियो है, ये भी आप लोगों को मैं दिखाता हूँ अभी।
ये देखें भाई, ये इसको कंगी शंगी करके नहला करना कितने आराम से इसको बिठाया हुआ है। तो यार सरप्राइज ये है कि मैंने जग्गू की फीमेल का अरेंज कर लिया है, मतलब बहुत जल्दी जग्गू की पार्टनर आने वाली है। पार्टनर
तो असल सरप्राइज तो इसी के लिए ना, क्योंकि वो आई इसी के लिए रही है।
तुम्हारे लिए भी है ना, क्यों?
मेरे लिए क्या है?
क्योंकि तुम जग्गू के भाई हो।
ओ यार जग्गू का भाई थोड़ी हूँ। हाँ दोस्त कह सकते हो, दोस्त है मेरे लिए।
जग्गू ड्रामेबाजी नहीं करनी तो तेरी पार्टनर नहीं लेकर आऊंगा मैं। और ये बहुत उल्टी सीधी हरकतें करता है ना, इसको इसकी फीमेल ही आकर सेट करेगी, हमारे तो ये काबू नहीं आ रहा। ये देख लो,
यार जब इसको फीमेल दिखा रहा था कितना गौर से देख रहा था, और अब देखो कैसा मस्तियां कर रहा है।
अभी फिर दिखा देते हैं, इसकी फीमेल दिखा देते हैं।
ये देख यार ये कौन है जग्गू, देख तेरे लिए सरप्राइज है ये।
जग्गू ध्यान से देखो, अबे ध्यान से देख ले इधर, ड्रामे किए जा रहा है। कोई बात नहीं दोस्तों। यार फाइनली फाइनली बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद और बहुत ज़्यादा तलाश करने के बाद ना एक फीमेल मुझे मिली है जो कि बहुत ज़्यादा टेम है, बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है। जब उसको हम zoo के अंदर लेकर आएंगे ना, हर वक्त हमारे कंधों के ऊपर बैठी रहा करेगी। जग्गू की तरह वो ऐसी नहीं होगी कि जग्गू हमारे पास टिकता ही नहीं है।
लेकिन यार वो उसका साइज मेरे ख्याल से इसी की एज की है वो।
सेम इनकी एज है, सेम इसका साइज़ है, सेम इनका वेट है, सारा कुछ मैंने अच्छे से कंफर्म करके ना फिर ही उसको अरेंज किया है। क्योंकि जग्गू को हम लेकर आए थे, ये भी उन्होंने हमें टेम समझ कर ही दिया था, लेकिन यार ये तो अनटेम ही है, अनट्रेंड ही है, इसको मतलब अभी ट्रेनिंग की ज़रूरत है। तो इसकी फ़ीमेल जब आ जाएगी वो हमसे फुल्ली फ्रेंडली होगी, सारा कुछ होगा, तो उसको देख करना ये खुद ही हो जाएगा सेट।
वैसे फीमेल ना बड़ी मंगवानी चाहिए थी, इसकी थोड़ी सर्विस होती ना।
क्यों? हाँ, जो इसको हर वक्त हर वक्त इसको चपेटे मारे रखे है ना।
हाँ इसको चपेटे मारते फिर ये खुद ही टेम हो जाता।
चल छोड़ दे इसको अभी, छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे।
नीचे छोड़ दूं इसे,
चल भी जग्गू हो जा आजाद, बस तेरी आजादी कुछ ही दिन की है, एक दो दिन की। जब तुम्हारी फीमेल आ जाएगी ना फिर वो सेट करेगी तुमको अच्छे से। बस अभी ना आप लोग भी वेट करें और मैं भी वेट करता हूँ कि कब जग्गू की फीमेल आती है। दोस्तों इंशाल्लाह इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी हो सके ना हमारे जग्गू चौधरी की फीमेल आ जाए। जिक्की पतलू को पकड़ना यार, पकड़ पकड़ पकड़ना, इसके पाँव के अंदर लगी हुई है मेरे ख्याल से, या कोई मसला है या दाने निकल रहे हैं।
इसको क्या हो गया?
पकड़ना इसको, ऐसे नहीं भाग, ऐसे डरेगा डरेगा, देखना खुद ही आ जाएगा पास। इधर आओ इधर आओ इधर आओ, भागो नहीं भागो नहीं भागो नहीं, पकड़ ले पकड़ ले, आराम से आराम से आराम से आराम से, ध्यान से ध्यान से ध्यान से।
किधर लगी है चोट?
एक मिनट, मैं ये देख रहा था, रुको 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 रुको, ये ये ना छिला हुआ है इसका पाँव। अबे आराम से रुक जा, खड़ा हो जा एक जगह पे।
रुको रुको रुको, हाँ लगी नहीं हुई, बस वैसे ही छिली हुई है।
यार रुक ही नहीं रहा ये। यार ये मामूली सी चोट है, वैसे ही इनको जितनी स्पीड पे भागते हैं ना, ब्रेकें तो इनकी लगती नहीं है, किसी चीज में लग गया होगा।
छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, अभी देखना कितनी स्पीड में भागेगा। मुझे ऐसा लगा यार जैसे ना इसके पाँव के अंदर कहीं दाने वगैरह तो नहीं बन रहे, कोई एलर्जी तो नहीं हो रही, क्योंकि ज़्यादातर जो ऑस्ट्रिच है ना उनको बीमारी दोस्तों इनके पाँव के अंदर आती है, पाँव के अंदर वज़न डालना छोड़ देते हैं। तो हम सबसे ज़्यादा ना इनका ख्याल इनके पाँव का करते हैं कि इनके पाँव के अंदर कोई मसला ना हो। तो इस वजह से मैं वो मैं देख रहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, वैसे ही इधर उधर लगते हैं ना, भागते हैं जब ये, तो थोड़ी सी रगड़ वगैरह लग गई होगी। और आज मौसम थोड़ा सा ठंडा हो गया है, पता नहीं यार हमारे birds को क्या मसला है, जिस दिन ज़्यादा धूप हो जाए ना, गर्मी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए, उस दिन भी इन सबको प्रॉब्लम हो जाती है, और जिस दिन मौसम थोड़ा सा ठंडा हो जाए उस दिन भी सारे birds हमारे परेशान हो जाते हैं। ये देख लें अभी असर का टाइम हुआ है और अभी से ना ये कैसे सुकड़ के बैठे हुए हैं। तो मैं काम करता हूँ, दरवाज़ा इनका खोल देता हूँ, ये ये सारे अंदर चले जाएंगे फिर। जाओ जाओ, चलो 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 चलो। अभी ये हमारे यहाँ पर आदी हो गए हैं, तो जैसे हम दरवाज़ा खोलते हैं बाहर आ जाते हैं, और शाम को दरवाज़ा जब खोलते हैं तो फिर सारे हमारे जो कबूतर हैं वो अंदर चले जाते हैं। ये ऊपर बैठे हुए हैं, इनको भी मैं उतारता हूँ। चलो भाई नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, आ जाओ नीचे। यहाँ पर आकर हमारा हिरन बैठा रहता है ना, तो उसकी वजह से ये वाली जो घास है ना ये जलना शुरू हो गई है, क्योंकि ये रात को ना घंटों घंटों यहाँ पर बैठे रहते हैं और दिन में भी धूप सेकने के लिए यहाँ पर आ जाते हैं सुबह सुबह। क्योंकि यार ये वाली बाड़ है ना ये छोटी है, इसको ना हम बड़ी वाली करके लगाएंगे ताकि हमारा हिरन इस साइड पर नहीं आ जाए, क्योंकि इधर हमने सारे फलों और फूलों वाले ना पौधे लगाने हैं। तो जब तक बाड़ नहीं लगेगी तब तक यहाँ पर पौधे नहीं लगाएंगे, और पौधों का सीज़न अभी आएगा सर्दियों के अंदर, तो इंशाल्लाह फिर ढेर सारे ना यहाँ पर पौधे लगाने हैं। और अभी ये देखें ये भी अंदर जाने के लिए रास्ता ढूंढ रहा है, तो इसको मैं बंद कर कर आता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है यार ये सब अल्लाह की कुदरत है। देखें कितने प्यारे प्यारे ये परिंदे बनाए हुए हैं माशाल्लाह। ओके ओके ओके, आराम से आराम से आराम से, चलो जाओ जाओ तुम। ये लो भाई पानी आ गया। और इन्होंने छिलके खाए हैं या नहीं
यार ये तो इतने के इतने हैं जितने मैं डाल के गया था, छिलके क्यों नहीं खाए आज इन्होंने?
पता नहीं क्या मसला है।
यार इसके अंदर सलाद भी है, सब कुछ है। ठीक है।
मेरे ख्याल से तुमने पहले सेब वगैरह डाले थे ना,
हाँ सेब गाजर डाली थी पहले
बस वो सेब गाजर इन्होंने खा ली होगी, तो इस वजह से पेट भर गया। और आज तो माशाअल्लाह से ये देखें दोस्तों, इनके चारे के अंदर भी ये सलाद हम मिलाते हैं ताकि ये चारे को ना थोड़ा सा सही से खा लें। और आज तो चारा भी सही खाया हुआ है इन्होंने बहुत दिनों बाद।
भाई, अब माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया, अब दोनों ही अच्छा खाते हैं ये।
नहीं जो फीमेल है वो तो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से ही बहुत ज़्यादा अच्छा खाती है, जो मेल है ये थोड़ा सा ऑफ हो गया था बीच में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों हमारा मेल अब बिल्कुल ठीक है।
और फीमेल माशाल्लाह यार हेल्दी भी हो गई है अब तो, अब प्यारी लगने लग गई है ये।
हाँ, वरना पहले बहुत ज्यादा सुक्की थी, है ना। सारे कहते थे कि मतलब ये क्या तुम लेकर आए हो, मेल के मुकाबले में तो ये बिल्कुल छोटी सी लगती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी इसको खाने को थोड़ा सा अच्छा मिल रहा है ना, तो इस वजह से दोस्तों हेल्दी भी हो रही है। और बहुत जल्दी आपको हम गुड न्यूज़ देंगे कि हमारी जो हिरन है ये बच्चा देने वाली है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये मेल को खिलाना थोड़ी सी गाजर ढूंढ के यहाँ से, खाए गया नहीं ये पड़ी ना, ये देख, खा ले भाई खा ले, क्या हो गया?
ये ये बिस्तर का करवाने लग गया अब हमारी।
बेइज्जती नहीं है ये, अब अपने ना मूड पे खाता है। जब तक दोस्तों इनका ब्रीडिंग सीजन खत्म नहीं होता ना, तब तक यार ये ऐसा ही रहेगा, और जैसे ही इनका ब्रीडिंग सीजन खत्म हो जाएगा तो हमारा मेल दोबारा से अपनी हालत में आ जाएगा कि जैसे ही हम zoo में आया करेंगे फौरन हमारे पीछे लग जाएगा। आज पता है बच्चे इसको देखने के लिए आए थे, ठीक है, और भाई उनके पीछे लग गया। वही पुरान अग्रेसिव नहीं, खाने के लिए कम, उन, इसको ऐसा लग रहा था जैसे कुछ खाने के लिए लाए होंगे वो।
नहीं अग्रेसिव होने लग गया ना अभी ये। ये तो फिर बहुत अच्छी बात है।
तो फिर उन्होंने रोटियां इसको थोड़ी सी खिलाई थी और सेब लेकर आए थे, फिर इसने सेब खाए, फिर चला गया। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, और अपना बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। बस यार आप लोग ना थोड़ा दिन वेट कर लें, जग्गू की फीमेल भी आ जाएगी, हमारे रैबिट्स भी आएंगे, और उसके बाद हमारा हैंडकूप भी बनेगा, डॉग हाउस बनेगा, कबूतरों का घर बनेगा, हमारा हॉर्स भी आएगा, हस्की डॉग भी आएगा। बस आहिस्ता आहिस्ता बस थोड़ा सा वेट करें, इंशाल्लाह सारी चीज़ें आ जाएंगी।